नमस्कार दोस्तों, सुख समृद्धि का त्योहार दीपावली इस साल 4 नवंबर को मनाई जाएगी। दीपावली खुशियों का पर्व माना जाता है। दिवाली से एक दिन पहले छोटी दिवाली मनाई जाती है। दिवाली की रात माता लक्ष्मी का पूजन तो किया ही जाता है, लेकिन साथ ही मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय कर लिए जाएं तो भाग्य बदल सकता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में।
kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा यानी गुरमीत बेदी का नमस्कार। सुख समृद्धि का प्रतीक दिवाली का पर्व इस बार 4 नवंबर को है और सब सभी को इस पर्व का बड़ी शिद्दत के साथ इंतजार रहता है। दिवाली के दिन लक्ष्मी जी की विशेष पूजा की जाती है। हमारे शास्त्रों में लक्ष्मी जी को धन के साथ साथ वैभव की देवी भी माना गया है। दिवाली के पर्व से एक महीने पहले ही इस त्योहार की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। माना जाता है कि दिवाली के दिन लक्ष्मी जी का आगमन होता है, इसलिए घरों की विशेष साफ सफाई की जाती है, पकवान बनाए जाते हैं, नए वस्त्र पहनकर लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में लक्ष्मी जी को वैभव के साथ साथ सुख समृद्धि और शांति प्रदान करने वाली देवी भी माना गया है। लक्ष्मी जी का जो आशीर्वाद है वो कलयुग में बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए दिवाली पर लोग कई तरह के उपाय करते हैं ताकि उन्हें माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त हो सके। रोशनी के इस त्योहार पर माता लक्ष्मी के पूजन के साथ धन प्राप्ति के उपाय भी किए जाते हैं ताकि सुख सुविधाओं के साथ साथ समृद्धि की प्राप्ति हो सके। आज की इस पोस्ट में मैं kundli tv के दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि दीपावली पर कुछ आसान उपाय करके हम मां लक्ष्मी को प्रसन्न करके उनका आशीर्वाद हासिल कर सकते हैं। इससे कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी और आपके घर में सुख समृद्धि भी आएगी। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि अगर आपके घर में धन नहीं टिकता तो नरक चतुर्दशी यानी दिवाली से एक दिन पहले छोटी दिवाली के दिन लाल चंदन, गुलाब के फूल, रोली एक लाल कपड़े में बांधें। इसका पूजन करने के बाद अपनी तिजोरी या अलमारी में रख दें। ऐसा करने से धन में, घर में धन टिकता है और बरकत होती है। इसके अलावा दिवाली के से आप शुरू करके अमावस्या की शाम तक किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन करवाएं। हर अमावस्या जो आती है दिवाली के बाद, दिवाली से शुरू करें और फिर आने वाली हर अमावस्या की शाम को आप किसी जरूरतमंद को भोजन करवाएं। ऐसा करने से भी घर में सुख समृद्धि आती है। अगर तमाम कोशिशों के बावजूद अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो दिवाली की शाम लक्ष्मी पूजन के बाद या उसी समय थोड़ी चने की दाल लक्ष्मी जी पर छिड़कने के बाद इसे पीसकर पीपल के पेड़ पर अर्पित करें। ऐसा करने से नौकरी की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दिवाली के दिन जरूरतमंद या गरीबों को कपड़े दें, धन या मिठाई का दान करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है और धन धान्य में दिन रात बरकत होती रहती है।
दिवाली की रात पांच साबुत सुपारी, हल्दी, पांच कौड़ी यानी पुराने सिक्के गंगा जल से धोकर लाल कपड़े में बांधकर लक्ष्मी पूजन के समय चांदी की कटोरी या थाली में रख करके पूजा करें। दिवाली के दूसरे दिन इसे धन रखने वाली जगह पर रख दें। ऐसा मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती हैं। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दिवाली पूजन के समय लक्ष्मी जी को कमल गट्टे की माला भी पहनाई जा सकती है। इसके अलावा दीपावली के दिन सुबह गन्ना लाकर रात में लक्ष्मी पूजन के दौरान गन्ने की भी पूजा करना बेहद शुभ होता है। ऐसा करने से धन संपत्ति में वृद्धि होती है। ऐसी मान्यता भी है कि दीपावली पर लक्ष्मी पूजन के बाद घर के सभी कमरों में शंख और घंटी बजाना चाहिए। ऐसा करने से धन धान्य में बरकत होती है। अंत में मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि अमावस्या तिथि 4 नवंबर को सुबह छह बजकर तीन मिनट से प्रारंभ होकर 5 नवंबर को दो बजकर चवालीस मिनट पर समाप्त होगी। दीपावली पर लक्ष्मी पूजन जो मुहूर्त है वो शाम 4 नवंबर की शाम को छह बजकर नौ मिनट से रात आठ बजकर बीस मिनट तक है। पूजन अवधि 1 घंटे 55 मिनट की है। दिवाली पर मां लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अर्चना करने और जो उपाय मैंने बताए हैं वैसा करने से जीवन में निश्चित रूप से खुशहाली आती है। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मैं गुरमीत बेदी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।